हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आपको इस आखिरी महीने में करना क्या है, क्योंकि अब बोर्ड एग्जाम को सिर्फ एक महीना है मिला जुला के, है ना। क्या करना है तुम्हें फरवरी में? देखो, सबसे पहली बात, जिनका सिलेबस प्रॉपरली हो गया है वो भी फोकस करेंगे सैम्पल पेपर्स पर। सैम्पल पेपर्स मैं तो एक ही अपलोड कर पाऊंगा अब जहाँ तक मुझे लग रहा है, तो आप सैम्पल पेपर्स बाय कर सकते हो नवनीत के और जीवनदीप दोनों के, दोनों के ही बाय करो और टोटल सॉल्व करो, जितना बन सके करो। जीवनदीप में सात होते हैं, नवनीत में कुछ तीन चार होते हैं, पूरा करो, पांच होते हैं शायद, ठीक है। बारह बारह सैम्पल पेपर करो लैंग्वेजेस के। आप बोलोगे इतने सारे कैसे कर लेंगे? अरे दिन में दो करो, दिन में दो करोगे तो अट्ठारह दिन में छत्तीस हो जाएंगे, और छत्तीस ही टोटल हैं, फिर बारह मराठी के, बारह हिंदी के, बारह इंग्लिश के। और इतने सैम्पल पेपर करने के बाद अगर नंबर ना आए तो फिर तो हद ही है भाई। फिजिक्स केमिस्ट्री के, sorry maths one maths two science one science two के सैम्पल पेपर से इंपॉर्टेंट नहीं है, करने हैं तो करो, मतलब करना है तुम्हें दो से तीन तो उन्हें भी करना है, दो से तीन सैम्पल पेपर्स तुम साइंस और मैथ के भी करो, ठीक है, लेकिन उतने कुछ खास ज़रूरी नहीं है। और एसएसटी का तो मत ही करो, उसका तो कुछ खास नहीं है, ठीक है। अच्छा, और क्या करना है तुम्हें? और देखो, अब से तुम्हें लग जाना है, अब से तुम्हें लग जाना है पीवाईपी एनालिसिस में, ठीक है, पीवाईक्यूज एनालाइज करने हैं तुम्हें, 2014 से लेके 2016 से लेके जब तक पेपर हुआ है बोर्ड एग्जाम 2023 तक, सारे पीवाईक्यूज एनालाइज कर डालो, कब कौन सा क्वेश्चन आया था, क्या हुआ था, ठीक है। ये उनका हो गया जिनका सिलेबस प्रॉपरली हो चुका है। और तीसरा, जो हम लोगों का मिशन 2024 में वन शॉट रिवीजन चल रहा है ना, उसको ज्वाइन करते रहेंगे। मिशन 2024 में जो वन शॉट रिवीजन चल रहा है उसको ज्वाइन करते रहेंगे, ठीक है। वन शॉट रिवीजन को ज्वाइन करते रहना, प्रॉपरली होगा, ठीक है, ओके। और ज़्यादा कुछ तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, मैथ्स की डेली, मैथ्स की डेली दो एक्सरसाइज करते रहना, ये मत भूलना भैया, डेली दो एक्सरसाइज करो, इससे ज़्यादा तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अब ये तो उनकी बात हो गई जो टॉपर्स थे, तो टॉपर्स इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, बस इतना ही करना था उन्हें। अब हम लोग डिस्कस करते हैं बेचारे, अ, हमारे स्टूडेंट्स की जिनकी हालात बुरे हैं, ठीक है। वैसे मैं भी टॉपर्स में ही आता था उस टाइम, उनकी बात करते हैं जिनके हालात बुरे हैं, कुछ हुआ नहीं अभी तक पढ़ के। देखो, तुम कोशिश करना ट्वेंटी फरवरी तक, ठीक है, ट्वेंटी फरवरी तक जितना सिलेबस होता है करो, ठीक है, जितना सिलेबस कवर अप कर सकते हो उतना कवर अप करो। उसके बाद तुम नहीं कर पाओगे, उसके बाद तुम कर ही नहीं पाओगे। जैसे जैसे टाइम नज़दीक आता है ना, वैसे वैसे एसएसटी वगैरह तो याद होना बंद ही हो जाता है, समझना भी बंद हो जाता है। तो ट्वेंटी फरवरी तक बस सिलेबस कवर अप करो। ट्वेंटी फर्स्ट से लेके ट्वेंटी एट्थ तक तुम सैम्पल पेपर्स को अच्छे से सॉल्व करो, सात दिन सैम्पल पेपर सॉल्व करो, ये ज़्यादा नहीं, तुम लैंग्वेजेस के सिर्फ तीन करो और मैथ साइंस के एक एक कर लो। ये तो नौ सैम्पल पेपर लैंग्वेजेस के हो गए और एक एक इसके हो गए, तो चार नौ चार तेरह सैम्पल पेपर हो गए। तो सात दिन में तेरह सैम्पल पेपर कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है।
उसके बाद, उसके बाद जो भी तुम्हारे पास टाइम बचता है उन टाइम्स में अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान दो, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा हमारी जो मिशन 2024 की सीरीज चल रही है, बिल्कुल फ्री है, यूट्यूब पर ही आती है, उसको ज्वाइन करो। एक घंटे दो घंटे का डेली वन शॉट होता है और उसमें हम लोग साइंस और मैथ के सारे चैप्टर्स को निपटा रहे हैं। आगे चल के इसमें हम लोग पीवाईपी एनालाइज करेंगे, सारे पीवाईक्यूज जो भी आज तक बोर्ड एग्जाम में आए हैं सबको हम लोग एनालाइज करेंगे, सॉल्व करेंगे, बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं। तो मिशन 2024 को आप डेली ज्वाइन करते रहो, ठीक है, ताकि आप लोगों को मैक्सिमम बेनिफिट हो सके इस क्रैश कोर्स का। वरना ये किसके लिए, आपके लिए। इसको डेली ज्वाइन करोगे तो ही आपका फायदा होगा, है ना। अब देखो उनकी बात करते हैं जिनको पास होना है, जिनका कुछ भी नहीं हुआ है। देखो जिनका कुछ भी नहीं हुआ है उनको मैं यही रिकमेंड करूंगा कि आप क्या करो, एक्सरसाइज पढ़ना शुरू कर दो, और तो मेरे पास कोई रास्ता नहीं है। एक्सरसाइज पढ़ना शुरू कर दो। हाँ, साइंस के लिए भी एक्सरसाइज पढ़ो, मैथ्स के लिए भी एक्सरसाइज करो, एसएसटी के लिए तो एक्सरसाइज करते ही हो, लैंग्वेजेस के लिए तुम एप्रिसिएशन वगैरह रिवाइज करते रहो, ठीक है, एप्रिसिएशन वगैरह रिवाइज करते रहो। एप्रिसिएशन कर डालो सारे चैप्टर के, ग्रामर कर डालो सारे चैप्टर के, राइटिंग स्किल कर डालो सारे चैप्टर के, ठीक है, इतनी चीज़ कर डालो। इतनी चीज़ अगर नहीं भी कर पाओगे, इसका पचास परसेंट या तीस परसेंट भी करोगे तो भी पास हो जाओगे, इजीली पास हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ओके, तो ये दसवीं की सिंपल सी स्ट्रेटजी थी, है ना, इससे ज़्यादा तो मेरे पास है नहीं कुछ बताने को, तो सिंपल सी स्ट्रेटजी है, इतना बस तुम्हें करना है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, इतना ही करना है बस, ठीक है। तो I hope आप लोगों को स्ट्रेटजी पसंद आई होगी, इसी को फॉलो करो। और जो टॉपर्स हैं उनको मैं यही रिकमेंड करूंगा, देखो उनका सैंपल पेपर के सॉल्विंग के साथ ग्रामर, राइटिंग स्किल, एप्रिसिएशन, ये सब का रिवीजन होता ही रहेगा, है ना। पीवाईक्यूज एनालिसिस के साथ उनका मैथ और एसएसटी का रिवीजन होता रहेगा, और वन शॉट के साथ उनका साइंस वगैरह का रिवीजन होता रहेगा। तो उनको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एक टॉपिक आता है कि भाई चैलेंजिंग क्वेश्चंस का क्या करें, जो टॉपर्स हैं, टॉपर्स का ये क्वेश्चन होता है कि उनको मैथ में हंड्रेड लाना है, ठीक है, तो वो चैलेंजिंग क्वेश्चन करें कहाँ से आखिर। देखो चैलेंजिंग क्वेश्चन लिटरली बताऊँ ना तो मैथ्स वन के लिए मेरा चैलेंजिंग क्वेश्चन इनफ है, जो मैंने चैलेंजिंग क्वेश्चंस कराए हैं। आप सर्च करो यूट्यूब पर, ठीक है, आप यूट्यूब पर सर्च करो Champion Zaid, ठीक है, maths one shots and challenging question, तो इसकी एक प्लेलिस्ट आएगी जिसमें अड़तीस चालीस वीडियोस होंगे, उसमें मैथ्स वन के सारे के सारे चैलेंजिंग क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लो, आउट ऑफ आ जाएगा तुम्हारा, मैं गारंटी लेता हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं करना है उससे, ठीक है। दूसरी बात, मैथ्स टू में देखो ना मेरा कंटेंट इनफ है और ना ही कहीं और का कंटेंट इनफ है, क्योंकि इसमें कंसेप्ट पावर है। आप जितना अच्छे से कंसेप्ट सीखे रहोगे उतना ही अच्छे से आप सॉल्विंग कर पाओगे। तो अब कंसेप्ट तो आपको अच्छे से उतना आता नहीं होगा क्योंकि अभी आप उतना दिमाग नहीं लगा सकते, है ना। तो ये थोड़ा सा लक पर बेस्ड होता है, मैं अगेन बोलता हूँ ये लक पर थोड़ा बेस्ड होता है, आप इसको थोड़ा लक पर छोड़ दो तो ज़्यादा बेटर हो। लेकिन फिर भी अगर करना है तो एक तो मैं 21 सेट रिकमेंड करूंगा तुम्हें, 21 सेट से, से सारे चैलेंजिंग क्वेश्चन सॉल्व कर लो, प्रीवियस ईयर पेपर से, से सारे चैलेंजिंग क्वेश्चन सॉल्व कर लो, और थोड़े बहुत चैलेंजिंग क्वेश्चन नवनीत से कर लो। नवनीत में पीछे होते हैं वैसे, वो सारे 21 सेट में आ ही जाते हैं, लेकिन फिर भी उनसे कर लो, एक दो क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है, ऐसे कर लो।
ऐसे कर लो और थोड़ा सा लक रहता है इसमें यार, मैं कुछ खास तो अब कह नहीं सकता, इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। और डेली तुम मिशन 2024 का लेक्चर ज्वाइन करो, वो ज्वाइन करोगे ना थोड़े टाइम में तुम्हारा यूँ हो जाएगा सिलेबस, कोई दिक्कत नहीं आएगी, सिंपल इजी, ठीक है। So this was all about fab strategy. I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। बस इतना करो, ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं। जो टॉपर हैं वो फोकस करें सैंपल पेपर पर, पीवाईक्यू एनालिसिस पर और मिशन 2024 पर। जो एवरेज है, जिनका कुछ खास सिलेबस नहीं हुआ है, वो अपना मैक्सिमम टाइम दे सिलेबस कवर अप करने पे। वो डिपेंड करता है आप सिलेबस कैसे कवर अप करते हो, आप मिशन 2024 से करते हो या फिर सैंपल पेपर, नहीं मिशन 2024 से ही करो, और कोई रास्ता नहीं है। वन शॉट देखो एक घंटे का, सिलेबस कवर अप करो, एक्सरसाइज पढ़ो, ठीक है, चाहिए तो एक्सरसाइज पढ़ो, जो चैप्टर नहीं समझा एक्सरसाइज खोलो, पढ़ने लगो, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी एट तक आप सैंपल पेपर लगाना, अगर नहीं हो छोड़ देना, सैंपल पेपर मत लगाना, इतना ही कर लेना। सैंपल पेपर कुछ खास जरूरी नहीं होता है। अगर तुम्हें सेवेंटी प्लस या सेवेंटी फाइव से एट्टी फाइव के बीच में लाना है तो सैंपल पेपर कुछ खास रोल प्ले नहीं करता है। Sample paper plays a key role when you want to cross eighty five और नाइन्टी, ठीक है, की रोल प्ले करता है। हालांकि कुछ लोग उसके बिना ले आते हैं नाइन्टी प्लस, लेकिन ठीक है, करके रहोगे तो अच्छी बात होगी एक, है ना, ऐसा करना है। ओके, और लास्ट में जो मतलब एकदम थक हार चुके हैं उनको तो मैं यही बोलूँगा कि एक्सरसाइज पढ़ना शुरू कर दो सबका, हो सकता है एक दो क्वेश्चन बस फंसे तुम पास हो जाओ। लैंग्वेजेस में ये करना शुरू कर दो, हो सकता है तुम पास हो जाओ, वैसे मुश्किल ही है लेकिन ठीक है कर लो, ठीक है। और अगर तुम्हें चैप्टर वाइज स्ट्रेटजी देखनी है तो तुम यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, और चैप्टर वाइज स्ट्रेटजी के वीडियोस भी अब हमारे चालू हो जाएंगे class 10th के लिए न्यू, ठीक है, चैप्टर वाइज स्ट्रेटजीज न्यू शुरू हो जाएंगी हमारे चैनल पर, ठीक है। तो डेली विजिट करना और डेली आप उन स्ट्रेटजीज को फॉलो करना, सब चैप्टर वाइज, ठीक है, chapter wise strategy, sorry subject wise strategies, subject, हर एक सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग क्या स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी है वो सब शुरू हो जाएगा। बोर्ड एग्जाम में कैसे लिखना है, हैंड राइटिंग मैटर करती है या नहीं, फॉर्मेट क्या रखना है, paper attempting strategy, do as and don'ts, ये सब कुछ शुरू हो जाएगा आप चैनल पर, ठीक है। और, अ, 25 फरवरी से पहले ये सब कुछ कंप्लीट भी हो जाएगा 10th का, बाकी 12th का तो उससे पहले ही हो जाएगा, ठीक है। चलिए सो स्टॉप करते हैं, ठीक है। Next video will discuss about strategies.